ओखा की ते सोखा की, दोहां मिच कोई बोता फर्क नहीं जे हुंदा, ते अक्सर ओफर्क जिना कुई है, आपनी किती जा ना किती, कोशिश ते ही निरपर करदा, सूच के देख्यो जरा, जिसनू करंदी कदे हिमते ने किती, ओहो पला सोखा किमे लगणा, ते जिसनू करही लिया, ओस्च ओखा की रह गया, नाले समझन दी लोड है, अपना मानता हमेशा ही, हर पासे महारत हासल करना चाहेगा, पर हिसाब ता लगाओ एक बार, जिसनू कर दे कारके नी देख्या, ओहो पला किमे सिख्या जाएगा, ओखे ते सोखे दे चकरांच, अक्सर उलजेंग पर जे गोर करोगे ता पता लगू, वी कोल हमेशा सिर्फ शुरू करन दी ही रह जान दी, इसलिए ओखा सोखा छाड़, थोड़ी हिम्मत जी करो, साब गल्ला एक पासे सुट, ज़र तुसी शुरू ते करो वीडियो शुरू करूंते पहले बस एक मिन्ट दीगा लगू, आपना स्केजूल है पामेदया से करी, शोट रह के राख लियो तुसी, सोम बार ते मंगल बार आपा प्लस वान अकाउंट एंसी कराने है, शामी सही पांज वजे, बिलकु सही, बुद्ध बार नू टैंथ पंजाब बोड वाले हम आसते, ते वीरवार नू टैंथ एकनोमिक्स, सीबी एससी वाले हम आसते, शुकर बार शैनी वार दसमीना मैथ, सशेकाल जी, मेरा नाम है जस्प्रे सिंग, ते तुसी देखरें हूं, सिंग संस कंसेप्ट क्लासेज 2.0, आज जा पहां, कंटियो कर एकने लग गया, 11th class account, enjoy the video, assets, आपा एक करना, पिछे आपा कर चो के हम, पैले पांज पॉंट, जिदे विचे आपा लाइबिलिटी पड़े हम, बिसन्स ट्रांजेक्शन पड़े, capital, होर काफी सर चिजा, ते, assets, की चीज़ हों दिया, मुकदी कहल पला मैं आपने, सिंपल इसी लेंगेच घलगर, अ मारकर मेरे असेट है, मेरा मॉबाइल मेरे असेट है, मेरे कपड़े मेरे असेट है, जिड़ा समान मेरा आपदा हैगा, जिड़े मेरी प्रोपर्टी हो मेरे असेट है, बस, एन नहीं जाल है, हुन थोड़ा जा, एते समझे, assets are the properties owned by, properties owned by entity or enterprise, जिड़े बिजन्स कोई, प्रोपर्टी drove property जिड़ें, आप दा समान होन थो। कुछ वी हो सगद है, जमीन भी हो सगद है है, मिशीने भी हो सगद है, ने कुछ भी, बिजन्स दा समान है उस दा, जिते उस दी मलकीयत है, जिते उँ मालक है उनवना। आच जिज़ें दा, वो अपने assets ने एक ऐसे देख और भी गाल दियार economic resources economic resources हों देने चीक है जी पैसन अर्लेटेड हों देने अगली गलखास ही है in other words anything which will enable the firm to get economic benefit in the future is an asset मैं दो कवर्ड्स लिखने रहे कैसी है मैं सोच हूँ लिखे है दामा कुछ भी यार जिदना तो अग़े जाके फाइदा मिलूगा वो तो अड़े asset है हुन भी तुसी हुने तो फाइदा ले रहे हूं कुछ ऐसे भी ने कुछ ऐसे ने जिना तो तो अग़े मिलूगा हुने जिदे हुन वाले ते अग़े वाले ने गयालवात किये वो संजो जरा किये मेली assets नो पाँ वर्ण देयां कुछ पार्ज भीच सब तो पहले है का जी current asset current current नहीं मार दे current दा मतलब नॉर्मली उत्य वर्ड यूज किता है हंदा है जिसनो छेती इक न वर्ड किता जा सके cash देविच current दा हंद जरा regular period ना related हुनदा है current news क्या है पहले कि मेरी गाल सब्सक्राइब करण दा में नहीं संजो current इत्य जडा वर्ड यूज हुनदा है वो cash ना related है but normally current दा मतलब है जडा regular period ना related है तो अब अपजी में कहते है current news मतलब अज जकाल दी news क्या है ठीक है इत्य उनकी चकर है current asset उना assets नो बोलांगे जड़े फारम ने रखे पैने अपने कोल with the purpose of converting them to cash इस वास्ते वो asset रख्या पहे ताकि किसे दिन ओहो फारम उस asset नो convert कर देगी cash देविच पैसे देविच ते एक काम कदो हुगा ज्यादा लंबा टाइम नी लगूगा short period भी चोना चाहिए नॉर्मली एक साल हुदा एक साल ते जिमेंपा goods purchase कर दिया resell कर नमास थे एक word है थे debtor तो पहला दसना पो लगिया तो मैं तो नहुन दाजना बड़ा सोना थे word डाइटर एक है करेड़िटर पंजाबी समझ जोते हैं अन्डाल दो बंदे ठीक है एक तरीका है का सम्झांदा देखो देखो तो नहीं सिच्वेशन संजाना डाइटर की देख राइटर की सपोज आपने को दो ये बंदेने ठीक है गुर्पड़ित ने एक मवाईल वेच्चिया जस्परीद रूँ ठीक है मवाईल एदेकोल से गया इसने जस्परीद में देदता है विएर आभएच्चे शपरीद में पैसे बाद में जस्परीद डव हला का शेर सप रिज्ऑ राइटर की अगत्वेश्या जस्परीद में जस्परीद डैटर है ठीक है डैटर ओ बंदा जिस्तों अपाने पैसे लेने ठीक है जिस्तों पैसे लेने मैं अधे लिख भी दें न जिस्तों पैसे लेने हन अपने लेने लेने आपने नहीं लेने, आपने बोलांगे लोर्मली कि फरम ने पैसे लेने, बिजनस फरम ने, ठीक है? ते क्रेडिटर, हुन मेरी गलते है ना सुझें, जस्प्रत वास्ते, ओकोगा गुर्पडीत, मेरे वास्ते क्रेडिटर है, क्रेडिटर ओ बंदा जिसनू अपना पैसे देने ने, ठीक है जी? जिसनू पैसे देने हान, मैं फेर भी क्याल कर देना? पैसे, देने, हल. ठीक है? घून दिखो किसनе देने ने ओविएसली आप दे लिखेते हैं फरम ने पैसे देने ने commence इत्ने की चक्क रहा है जड़ा बंदा जिसने पैसे लेएने ने, जर्टर है जिसने देने ने, त यर्याच रहा है मसे समझे निकाय पॉइंट है ठेक है अग्य प्यार ना समझे डैडर वास्ते ना इक और वी वदिया वर्ड यूज उन देने बड़े सोने ओड़ बाई समवन तू फर्म किसे ने देने ने फर्म नू देने ने ओड़ आपा ज्यादा वर्ड यूज कर दिया है ठीक है मैं इदा में लिख सदा से गया है दा फर्म हैस्टू टेक मनी कि फर्म ने पैसे लेने में बट ओड़ वर्ड में दमाज बठाना है ओड़ वर्ड बहुत यूज उन्दा अपने इकांटने से चाहिए तहीं जाद रहा किसनू देने किसे नू देने ठीक है जी फर्मने देने फर्मनू देने ठीक है तहां दो बंदे अपने वासते बहुत खास नहीं हूँन्हे इक गल एजाद रख्यों कि जिसनू मैं पैसे देने ने जड़ मरा क्रेड़िटर उसनून अपमा एक ओर वी कैटगरी किए लिभी प्रेटीदे भी अच्छा आजना है तो पहला दसना सिगा दमाचुर एगे डैटर मतलग डैटर की ने उनों तो पैसे लेने ने उनों तो पैसे मेलने अपानों ते अपने फाइदा करन वाले बंदेने इस करके इसनों अपा एसेट मन देंजी ठीक है ताहीं एथे एग्जाम पैसेट सुनने तो ठीक है आई होप तो नों समझा आगया होएगा डैटर देकर डैटर की नेक्स्ट अपने कोल नोन करंट एसेट सहां देखो सारे एसेट इस सोच के नहीं ले जाने कि आपनों बेच दाने कुछ एसेट सपास संभाल की भी रख लेने जड़े आपानों का स्ट्रक्चर होरवदया कर नवासते उसनों एकस्पैंड कर नवासते या आलगालों बुजनेस दी केपैस्टी नो था आन वासते चैपबिलीटी नो था नवासते which are held by the firm not with the purpose to resell दवारा वेच्चन वास्ते नहीं करिदे जांदे but are held either as an investment or to facilitate business operations याता investment वास्ते या business operations नूँ होड़ सोखा करन वास्ते एं ऐसेट बरते जांदेने सिद्धी गाला सा जमीन तुसी जमीन करिदे आपना business होर वदान वास्ते तुसी machine ना करिदे आपना business होर वदान वास्ते वधिया तरिके ना काम करन वास्ते AC लगाले आजी, car लगाली car ली खरीदली सोरी ठीक है ता एजड़ी चिज्जाने अपने वदान वास्ते ना करिदे आपनी वर्तो वास्ते तक बाद बिजनस ते काम नो होर सोने तरिके ना कर सके इस वास्ते खरीदिया अग्ये का ले आजान दिया है कि यह दो तरह दी हुंते ने एक tangible एक intangible tangible जिन्हों टच कर सकते है intangible जिन्हों टच नहीं कर सकते physical existence हों दिया है tangible दिविच जिमे की मेरे को कुलर पे है सेड़ती पे है ते की कार हो सकती है AC होवे, जमीन होवे, मशीन ना होण कुर्सिया होण, मेज होण जोगजमर जी सारा कुछ ताड़कोल हो physical existence वाला उन्हों tangible asset बोल दिया land, building, machine, etc. intangible क्या है intangible जिन्हों टच नहीं कर साथ बट फेर भी होते हों देने ते वो asset हों दे केंदे नहीं no physical existence software तो उन्हों पता है software फुरी तो डाउनलता कर लेने पर उन्हें भी वदिया नहीं मेल आपनो, फुरी वाले paid versions ज्यादा वदिया हों देने जिना पिछे तुसी पैसे लानने हो सची मुची, 5-5 हजार दे software ही पहेने, 10-10 हजार दे software पहेने हैगेने software, इना दे भी मुल हुं दे तो गाले यह वी software भी assets है trademark, trademark क्या हुंदा logo हुंदा, उस दी भी value हुंदी है अपना किसे भी company, देखो हरे company दे अपना trademark हैगा मैं अगर product बना रहे हाँ तो मैं किसे company दे trademark चाके, same to same sticker आप दे लगा लिया तो company दे आखे मैंनों बहुत बॉले नगे ते case कर देंगे कि साधे trademark दी value, साधी reputation दी value है साधा trademark है, तूं की भी बरतले तंगाल लही है जी, इस दी भी value है ठीक है, trademark है logo है, निशान है company दा, ठीक है physical existence था नहीं हैगी बट उजड़ी चीज है उजड़ी के value है तो इस करके intangible asset बोला है हुंदा intangible fixed asset अपने को हैगा जी, fictitious asset थोड़ा सोनन चाहीजीव लगदा बट हैभी है assets picture neither tangible nor intangible ऐसे assets ने ना इंटा ने पर फिर भी asset ने देखो इचकर किया अपने नुकसान पर नुकसान पर नुकसान होए पर हुंदे ने जिननों पर राइट ओफ, रेटन ओफ नहीं कर दे एक साल देज नोर्मली पता है क्या हुंदा मेरी गल समझो प्लीस दुकानदार हर कोई बिजनसमैन अपना प्रोफिड या लोस हर साल चेक कर लोगा जातर एक मिन्हे मिन्हे बाद भी पर अकाउंटिंग पिरिड दे कि हर साल प्रोफिड चाड मिन्हें अपने प्रोफिट सफ़ों छो काड़ की कि अपनी एपनी सारी सालनी कमाई तो चडिकी खर्ट खर्च ऑगा। तो कड़के देख्खोंगा। थो जाल हो मेरा कंगा नुक्सान के शाली मेरी मेरा अगर मैं साल गर्शानी कमाई हुई है If incomeув Kab giàasis Does पोठा जाहन देने जिनननों अपा एक साल दे विछ नहीं अड़ज़स्ट करदे उन उन्हों कडीस दे यां अगये लेके जैने यां जमें लगा लो पंजा हजाारदा खर्चा हो गया ति उस ते मैं कडीसा उस पता है कि मैं कडीसा है ऐसा में एगले साल कृटाया एडजेस्ट गिता दास में अगले साल लोसस ने not written-off in a year उस साल देविच नहीं आगे write-off हों ने in which they are incurred जित साल एह हुंदे ने उस साल इनों पर निए अड़ेस्ट कर दे बल्की in more than an one accounting period उनानों एक साल तो वादर टाइम वास्ते नोर्मली एक accounting पिरिड तो ज्यादा एड़े टाइम वास्ते आपा भांडले ने ठेक है अगे कार देने हों ने अगे काल है एदी वीच एक्जामपल ए बड़ा सोना जा वर्ड है deferred revenue expenditure एदी वीचे मैने एक्जामपल देती advertisement expenses जी deferred revenue expenditure क्या हों देने अगे जाके तो नो यह समझा आना सी वैसे चलो हुन समझा आए देने expenditure दा मतलब होंदा सिद्धी जी गाला खर्चा ठेक या expenditure दा मतलब है सिद्धी जी गाला वी खर्चा पर तो नो अगे detail असने थोड़ी जी प्यार नाल ओ देखियो expenditure दो तरह दा होंगी जी एक उन्दे capital expenditure एक उन्दे revenue expenditure capital expenditure ते revenue expenditure फरक की है capital expenditure एस वास्ते होगा जदो तुसी अपने एक तरीके ना इन्वेस्टमेंट कार रहा है जदो तुसी अपने asset वदा आ रहे हों तुसी एक furniture खरीद दिया है तुसी machine खरीद दिया है तुसी लगालो mobile खरीद लिया business वास्ती ठीक है जी वो सारा दा सारा capital expenditure है मैं क्यों कह रहे capital expenditure है सिद्धा ये तुन दसना है था मतलम की निकल था वो दा benefit जड़ा होगा capital expenditure था more than one year था होगा तुसी कोई भी capital expenditure करो तुसी furniture खरीद दो तुसी mobile खरीद दो तुसे लगालो जमीन खरीद लो कोई कोई machine खरीद लो एक साल तो बाद चलू guarantee है एंता निकावी साल बाद खराब हो जू या साल बाद खत्म हो जू वर्त वर्त के का कास जूगी कटू कट एता अपनों मैसूस होंदा ना भी साल तो चलूगी हाँ अपा पान दी है गलवक खरी है या आप खराब कर दी है अगलवक खरी है बट नॉर्मल आपा कही है तो एक साल तो बाद चलूगी हो चीज तो ओ जड़ा खर्चा है एजीन चीज़ें तो जड़ा खर्चा होंदा है जिस तो benefit तो उन्हों एक साल तो ज़्यादा मिलदा है उन्हों केने हो capital expenditure पर जित्थे तो उन्हों खर्चेदा जड़ा benefit है पैसा पर रहा ओ पेनिफिट तो साल साल ता मेले है साल साल ता मेले है जिवे कि तुसी electricity bill देऊ electricity bill पर देऊ नॉर्मल यह दोदो मेंने बादा है नहीं है मैं केना साल दा कठा पर दूँ साल ता बाद कुकड़ा परदा साल दी पर रहुए बाद इस तो जाता नहीं पर लगे बेल ठीक है सालरी ठीक है जी सारे अपने खर्चे ने है जिए आप आपने एम्पलोईज ने सालरी देनी है electricity bill पे करना हुन ए तर नहींगा रख लुझ सेलरी देदी तो भी फुञै कैनी मुड़के मंगणी नी एदा बेनिफित हो बद रख कि है मैं साली सालरी देद बाद मा उस ता और साल था तो अख साल वास्ते खोशा बांद है खली साल फेर मंगेगा चल्द है नहीं तो इन नो है जे खर्चानों अपा जड़े अपानों बेनिफिट एक साल तो काट दे समयता दंदने ने उननों रेविन्यू एक्सपेंडिचर के ने ते इस नों कैपिटल एक्सपेंडिचर फर्क समझ आया है मोटी काल जबी समझानी सी ओ यह सी कि ऐसे एक्सपेंडिचर जड़े हैं तो रेविन्यू ने बट उननों ट्रेड किता जान्दा है कैपिटल वांगो उन तो सिखों के आ की गल बनी ही मिक्स करते कई वर ओजान दा जार मिक्स भी हो जान ने नौर्मली क्या है जमीते अड़र आश्ले जमीजाना एड़िजमेंट डिसमेंट मतलब मेशूरी करना एड देना अपे अड़िजमेंट बहुत तरिक्या ना कार सोदेँ कि शाय तुछी ने ते तो चाहे तुछी थे थे लिड़ु है कि अटे चिवे तो से थे नौटी करने जिविज हो और जिगरों पर खा पैसा लगादनें इनुन पैसा लाग गया थेृतना को सब्सक्षान को सकत掃ए है कि पैसा ज्याध लगन करूकर गए में नहीं आपने प अपनी गित्ट मेत्वां थि अक मुणा इपनी दो-सल Protestant से कम करूगी तप्यर अधिर्टीय टाइम ओर और revenue नाम दे expenditure नुही है, अपा capital बना लेने हैं, जिन्हों आपा बोल दें, deferred revenue expenditure नॉर्मल यदिविच एक्स्पेंडिचर जड़ा है, advertisement दिया हम दा, बढ़िच एक्साल में कड़िया, वी साला खर्चा वी अर्धा खर्चा में कड़िया, ते भी 10,000 खर्चा में एकसाल कड़िया, अब भूँआ मैं, तिन अलागा सालां दे वीच आपना खर्चाischen, राइट-थड़ा जा रहे हैं, एड़्जस्ट करता जा रहे हूं ठीक है जी ए चीज थी कि deferred revenue expenditure तो इस वीड़े च बस एनाग होगी मिल दें आप नेक्स्ट वीडियो दे बीच ए वीडियो तो नो के में लगी प्लीज निच्छे कमेंट करके दस्यों जी अगर तुसी मेरे कमनों सपोर्ट करना चाने हो तो नीचे पेटी हम नमबर देता होए चंगा जी सश्रीका